ठीक है दोस्तों, आज तो फाइनली भाई यहाँ पे हमने 4K monitor ही मंगा लिया। ये इसका डब्बा जो गया भाई चावड़ तोड़ा एकदम, आज एकदम अनबॉक्स अनबॉक्स कर देंगे। बहुत टाइम हो गया था भाई 4K games के लिए ग्राफिक कार्ड तो है बट मॉनिटर नहीं। तो ये लीजिए सर, पूरा बॉक्स मटेरियल के साथ पूरा ये मॉनिटर उठा के लेके आ गए हैं भाई। पूरा आज इसको अनबॉक्स अनबॉक्स करने वाले और मजे की बात भाई एलजी की तरफ से तो आता ही है, साथ में सबसे चीपेस्ट ये अभी राइट now monitor आप समझ सकते हो। यस 4K वाला, तो पूरा आज इसको अनबॉक्स अनबॉक्स करेंगे, सारे फीचर्स देखने वाले। अगेन गेमर्स हो, चीपेस्ट 4K वाली चीजें चाहिए। 4K का भाई फनी अलग है, टेन एटी से विश्वास उठ जाएगा अभी देखना, तो मजा आ जाएगा। बाकी आओ सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं, डब्बे में क्या है, खरगोश तो नहीं, लेट्स सी. ठीक है दोस्तों, फाइनली भाई 4K monitor in the house भाई, और ये हमने रख दिया है फुल तमाचा एकदम मारते हुए भाई। 4K 27 इंच के आसपास ये रहने वाला है अपना, साथ में आईपीएस डिस्प्ले मिलता है, अल्ट्रा एचडी 4K भाई बिल्कुल खतरनाक, साथ में एएमडी का फ्रीसिंक तो मिल ही रहा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एलजी की हमें ब्रांडिंग मिलती है, बाकी 4K तो है इनका। आगे हाँ ये खतरनाक इसका पूरा यार बॉक्स वॉक्स टाइप का मटेरियल रहने वाला, भारी भरकम तो बिल्कुल ऐसा, तो इसको पूरा अनबॉक्स करा जाए, खोला जाए तो अब यार वैसे बॉक्स पे और कुछ ऐसा है नहीं। प्राइस देखोगे तो भाई यहाँ तो पचास हजार ही लिख दिया इन लोगों ने, बट एक्चुअली इसका प्राइस मेरे को अराउंड भाई अपने को पड़ा है सिर्फ और सिर्फ यार यही अपना ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के आसपास का। तो बस अब खोला जाए डब्बा, लेट्स गो। तो सबसे पहले तो ये हमने भाई ड्रिल ओपन कर दी अपनी फुल ताकत के साथ यहाँ पे, और ये अपना इसके अंदर मटेरियल रहेगा। ठीक है यार, इसको बिछा देते हैं। चलिए सर अंदर घुसा जाए यहाँ पे, आ, पूरा प्लास्टिक प्लास्टिक भाई 4K है तो कम समझ रहे हो क्या। ये हमने सबसे पहले ये चीज आ गई अपनी मेन, एलजी की तरफ से आता है तो पैकिंग तो अमेजिंग मिलती है यार। अगेन भाई मॉनिटर की पैकिंग, सबसे पहले ये अपना मेजर यार स्टैंड आ जाता है। ये देख सकते हो यार वन पीस स्टैंड ये अपना रहने वाला है, खतरनाक टाइप का है। हाँ ठीक है, जोरदार है। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं तो ये मेरे को लगता है अगेन यार इसमें बहुत सारी डॉक्यूमेंट्स टाइप के स्टफ। ओके भाई वायर ही वायर, डिस्प्ले पोर्ट वाली वायर आ गई। इसके अलावा ये देख सकते हो भाई फुल व्हाइट कलर में यहाँ पे गलत ही लुक में लगेगा भाई। ये सब पावर एडेप्टर है, इससे तो पावर मिलेगी, वो वाली तारे आ गई मेन। और एक एचडीएमआई की केबल भी दी है साथ में। आज के टाइम पे भाई डिस्प्ले पोर्ट तो चलता ही है, तो ये अपना हाँ एक डिस्प्ले पोर्ट भी अपने को मिलती है। तो डिस्प्ले, एक एचडीएमआई और कुछ वायर्स ये अपनी आ गई जिससे हम लोग चलाएंगे अपने मॉनिटर को। ठीक है, ये व्हाइट है पूरा यार। इसके अलावा और क्या कुछ आ रहा है भाई, कुछ तो और चीजें निकल रही है यहाँ पे। तो एक मैनुअल मिलता है इंस्टॉलेशन का, और ये कुछ कोपचे टाइप की चीज है। ये बेसिकली दोस्तों यार स्टैंड के इस तरफ में ऐसा कुछ लगती है जाके यार स्टैंड थोड़ा फ्लेक्सिबल बढ़िया लगे देखने में, और कुछ नहीं। बाकी इसके अलावा यार ये थोड़ा इसका लीवर होगा जिसको ऊपर हमारा यार बेसिकली मॉनिटर टिकेगा। इसको भी निकाल के आपको दिखा देते हैं। ये भी एकदम यार लग रहा है कि कोई बोतल टाइप की चीज है, बट एक्चुअल में स्टैंड के ऊपर लगेगा। बेसिक इंस्टॉलेशन होता है भाई मॉनिटर का। तो ये मेजर हम लोग पैनल हटाते हैं और लीजिए सर अपना मॉनिटर यहाँ पे आ चुका है, यही अपना रहने वाला है भाई। फुल 4K सीन है और सबसे सस्ता मेरे हिसाब से ये 4K वाला यार एक मॉनिटर है अभी राइट now. ये हम लोग भाई निकाल रहे हैं, काफी तगड़ी इसकी पैकिंग है, प्रीमियम वाइब तो आपको यार टॉप क्लास मिल ही जाएगी, बाकी बहुत सख्त है भाई। और ये आ गया भाई डिस्प्ले, आप देख सकते हो। अब इससे ज्यादा दिखाने लायक चीज नहीं है। मॉनिटर पूरा काला काला ही एकदम यार, ये सॉलिड अलग ही फन लगेगा। ये पीछे के साइड में पूरा व्हाइट एडिशन ये अपने पास आता है। यहाँ अगर आप नोटिस करो तो यार अपना ये डिस्प्ले वाला आ गया, दो एचडीएमआई के मिलती है, मतलब तीन डिस्प्ले वही अपना समझ लो अलग अलग जगह से आप ले सकते हो। ये पावर के लिए होगा और ये कुछ और है, ये हेडफोन के लिए है बेसिकली दोस्तों। और ये भी अपना कुछ ये, ये पावर के लिए और ये हेडफोन के लिए और ये तीन डिस्प्ले आ गए। और ये ये है माउंटिंग के लिए, अगर आप चाहो तो वॉल माउंट वॉल माउंट कर सकते हो। खतरनाक एलजी की यहाँ पे टॉप क्लास ब्रांडिंग और यहाँ से स्टैंड लगेगा अपना। ठीक है दोस्तों, ये कंप्लीटली यार अपना अनबॉक्सिंग सीन था। यस यार मॉनिटर इन माय हैंड्स आ गया भाई, देख सकते हो। ये 4K सबसे सस्ता एलजी का वो भी मॉनिटर है। तो पूरा यार देखते हैं फीचर्स क्या है, फिर चला के भी देखेंगे गेम्स वगैरह फुल एकदम लोड पोर्ट सीन। ठीक है दोस्तों, अब थोड़ा सा फीचर्स के ऊपर बात कर लेते हैं। वैसे मॉनिटर में एज सच फीचर्स के नाम पे तो कुछ खास होता नहीं है, बट हाँ ये अपना 4K monitor रहने वाला है। चीपेस्ट भी है, अमेज़न से आप डायरेक्टली इसको तेईस हजार के आसपास में बटोर सकते हो। मैंने सबसे सस्ता देखा यार अमेज़न पे कौन सा है, और यही था, इससे सस्ता है ही नहीं। और आएगा भी कैसे भाई, 4K की बात आप यहाँ पे कर रहे हो। साथ ही साथ यहाँ पे अपने को जो three eight four zero into two one six zero pixel के आसपास मिलते हैं। एच डी आर टेन ये मॉनिटर रेडी आता है। इसके अलावा दोस्तों एक और 4K का अपर वेरिएंट भी है, पर वो मॉनिटर काफी महंगे हो जाते हैं, समझ रहे हो, वो फिर पचास हजार के ऊपर की बातचीत है। बाकी यहाँ देखो यार गेमर्स के लिए मॉनिटर है कि नहीं, अगर इन सिंपल वर्ड बताऊं तो गेमर्स को क्या मतलब होता है, उनको चाहिए हाई रिफ्रेश रेट लाइक 144 हर्ट्ज हो। तो भाई तेईस हजार में ये तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं कि आपको यार 4K high refresh rate monitor मिल जाएगा, ये तो आप भी जानते हो। तो अगर आप पार्टिकुलरली गेमर हो, प्रोफेशनल लेवल की बात कर रहा हूँ, कॉम्पिटिटिव लेवल की गेमिंग अगर आप पसंद करते हो, इन सच ये सब चीजें ही आपको लग रहा है फ्यूचर है, तो वहां पे भाई आप ये मॉनिटर पे मत जाना। तेईस हजार में आपको यार टेन एटी पी के अच्छे खासे वन फोर्टी फोर हर्ट्ज तक के भी मॉनिटर मिल जाएंगे, तो वो आपके लिए बेस्ट रहेगा, वो गेमिंग के लिए है यार पार्टिकुलरली। अब ये मॉनिटर देखो सिक्सटी हर्ट्ज पे चलता है, बट हाँ मेरे जैसे लोग जो कभी कभार गेम खेलते हैं, दोस्तों के साथ खेलना है, एज सच कॉम्पिटेटिव नहीं, उन्हें ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, हमें इतना यार फ्रेम्स का चक्कर ही नहीं है, तो साठ हर्ट्ज काफी रहेगा अपने लिए। बट हाँ ये मॉनिटर भाई एडिटिंग के लिए जोरदार है, ninety eight percent S R G B मिलता है, कलर एक्यूरेसी इवन यार कलर जो आप आंखों से देखोगे ना, मतलब ब्लू के भी बहुत सारे वेरिएंट होते हैं ना, वो सारे आपको आंखों से बड़ी बढ़िया से दिखेंगे, जिस कारण भाई एच डी आर ये सब चीजें रिफ्लेक्ट करती है और मॉनिटर इतने खतरनाक हो जाते हैं। फोर के मतलब समझ रहे हो ना, वही सब चीजें यार नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस दे देती है। एडिटिंग वेडिटिंग हो गया, डिजाइन विजाइन वर्क के लिए तो ये मॉनिटर काफी अच्छा है, फोर के का सबसे बजट। गेमिंग के लिए भी ठीक है, बेकार बिल्कुल नहीं है, मैं खुद बोल रहा हूँ। अगर आप अपने दोस्त वोस्त गेम वेम खेल रहे हैं ये ठीक ठाक है। हाँ अगर आप कॉम्पिटेटिव वो नहीं होता ई स्पोर्ट्स वाले, उनके लिए थोड़ा समझ भी आता है, बट अगर आप इतने लेवल के नहीं हो तो आप इस पे जा सकते हो, बढ़िया यार फोर के के हिसाब से। बाकी हाँ इंस्टॉलेशन की बात करूँ तो बहुत ही सिंपल है भाई, स्टैंड लगाना तो बच्चों का खेल होता है, बस वो एक गोल लंबी वाली स्टिक लगा देनी है, उसको स्क्रू अप कर देना है, उस पैनल को फिक्स कर देना है, नीचे के साइड से अपना स्टैंड लग जाएगा और मॉनिटर अपना रेडी है। बाकी आप दोस्तों हम लोग डिस्प्ले पे चले तो ये देखिए यार, सबसे पहले कुछ फोर के की यहाँ पे चिड़िया और रंगीन फॉरेस्ट की एक कहानियां, मतलब वही है अपनी यार जो ये नेचुरल ब्यूटी होती है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो का, काफी यार फोर के का एक्सपीरियंस देखो, आप ये वीडियो यार टेन एटी पी में देख सकते हो मैक्स टू मैक्स, तो आपको यार मेरे को नहीं लगता फोर के तक दिख पाएगा, बट हाँ मैं अगर आपको रियल आईज से अपने बताऊं।
क्या ही अलग है भाई। बिल्कुल आप भाई कभी भी टेन एटी से 4K पे जाओगे आपको इतना बढ़िया शिफ्ट दिखेगा ना, मतलब चीजें और बेटर हो जाती है। ग्राफिक्स तो समझ ही सकते हो यार, कलर बहुत कुछ यार बड़ा मस्त हो जाता है, मजा आ जाएगा आपको लिटरली। आपके सामने ही थोड़ा बहुत रिजल्ट है, थोड़ा बहुत शार्पनेस और ये सब चीजें तो आप भी तब भी यार जज कर पा रहे होगे एज कंपेयर टू नॉर्मल अपना जो होता है टेन एटी पी, उससे तो काफी लेवल बढ़िया हो जाता है। और बजट भी कम, वही तेईस हजार रुपए में आप बटोर सकते हो, ये चीज अच्छी लगी। बाकी आप दोस्तों मैं गेम्स भी टेस्ट करने जा रहा हूँ। अगेन मेरे पास आर टी एक्स का थर्टी सिक्सटी टी आई है, उसकी भी बैंड बजेगी। 4K Gaming करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे जी टी ए फाइव चलाई, अगेन आप सेटिंग्स देख सकते हो थ्री एट फोर जीरो करके कुछ अपनी आ रही है ना, ये 4K की सेटिंग है, इस पे हमने गेम चला दिया, बाकी सारे ग्राफिक्स फुल कर दिए। और ये यहाँ पे हमने जब जी टी ए फाइव चलाए, ग्राफिक्स तो बहुत ही मजेदार आ रहे हैं भाई, बोल ही नहीं सकता, उसका तो है ही नहीं। 4K अब देख पा रहा हूं मैं, क्योंकि अब 4K monitor अपने पास, तो वहां पे यार जो एफ पी एस चेकिंग होती है वो भी डायरेक्टली चल रही है, और भाई 80 के आसपास एफ पी एस आ रहे हैं आर टी एक्स पे, सोच सकते हो कितने कम हो गए। अब अगेन भाई 4K में भी तो चला रहे हैं। और बाकी इवन जी टी ए फाइव तो अपनी यार काफी ओल्ड गेम है, तो वो काफी सही चल रही है। अगेन मैं आपको बताऊं 4K का अलग ही फन आ रहा है इसके ऊपर, बट जब मैंने इस पर होराइजन चलाई, वो एक लेटेस्ट गेम्स में आप इंक्लूड कर सकते हो, उसके ग्राफिक्स और इंसेन है, वहां तो फट गए भाई, आर टी एक्स की लेनी देनी हो गई बुरी तरीके से। आप देख सकते हो पंद्रह बीस एफ पी एस आ रहे हैं, बट हाँ 4K को हम यहाँ एंजॉय कर सकते हैं, एफ पी एस कम क्यों ना हो, उसका कोई इतना फर्क नहीं पड़ना चाहिए। बाकी गेम अपनी जो भी है कम एफपीएस में चल रही है, बाकी आप 4K देखोगे तो काफी मस्त लगता है। अगेन दोस्तों अगर 4K को हाई रिफ्रेश रेट पे खेलना है ना भाई, तो ग्राफिक कार्ड भी तगड़ा चाहिए, ये सिर्फ नहीं मॉनिटर ही, आपको कम से कम भी आर टी एक्स फोर्टी सेवेंटी ये सब तो चाहिए, तब आपको कुछ समझ भी आता है भाई, चीजें आप खतरनाक लेवल पे ले जाओगे। बाकी हाँ मॉनिटर के हिसाब से तो काफी जोरदार चीज है, कैसा लगा बताना कमेंट में। बाकी आप सारी गेम फ्यूचर में गलत लेवल पे टेस्टिंग होगी। बाकी चलो अगर वीडियो पसंद आई तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है ऐसे टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।